प्रधानमंत्री narendra modi ने शुक्रवार को किसान सम्मान निधि की अगली किस्त जारी करते हुए आंदोलन कर रहे किसानों को संदेश देने की कोशिश की। उन्होंने कहा कि सरकार के नए कृषि कानून तर्कों और तथ्यों के आधार पर हर कसौटी पर कसे जा सकते हैं। मोदी ने कहा कि सरकार बिल का विरोध करने वालों से भी बातचीत को राजी है, लेकिन चर्चा तथ्यों पर हो। इस दौरान उन्होंने विपक्ष को भी आड़े हाथों लिया।
साथियों, तर्क और तथ्य के आधार पर हर कसौटी पर हमारे ये निर्णय कसे जा सकते हैं। उसमें कोई कमी है तो उसको इंगित करना चाहिए। लोकतंत्र है, हमें सब प्रकार का भगवान ने ज्ञान दिया, ऐसा दावा हमारा नहीं है, लेकिन बात तो हो। इन बातों के बावजूद भी लोकतंत्र में अटूट आस्था और श्रद्धा होने के कारण, किसानों के प्रति हमारा समर्पण होने के कारण, हर समय किसानों के हर मुद्दे पर चर्चा के लिए सरकार तैयार है। समाधान के लिए हम खुला मन लेकर के चल रहे हैं। कई दल ऐसे भी हैं जो इन्हीं कृषि सुधारकों के पक्ष में रहे हैं, उनके लिखित बयान भी हमने देखे हैं। वो आज अपनी कही बात से ही मुकर गए हैं, उनकी भाषा बदल गई है। वो राजनीतिक नेता जो किसानों को भ्रमित करने में जुटे हुए हैं, जिनकी लोकतंत्र में रत्ती भर भी श्रद्धा नहीं है, वो विश्वास ही नहीं करते डेमोक्रेसी में।
प्रधानमंत्री ने किसानों के मुद्दे पर Congress को निशाने पर लिया तो Congress नेताओं ने भी तुरंत पलटवार किया। लोकसभा में पार्टी के नेता अधीर रंजन चौधरी ने कहा कि प्रधानमंत्री मोदी में आंदोलन कर रहे किसानों का सामना करने की हिम्मत ही नहीं है।
अभी इस समय जब किसान आंदोलन हो रहे हैं, उनके सामने आमने सामने करने का तुम्हारी हिम्मत नहीं है, दम नहीं है। मोदी जी, आपका दम नहीं है, हिम्मत नहीं है कि आंदोलनरत किसानों के सामने आके बैठ के बात करके कोई हाल निकालने की। आप दूर से सरकारी कोष से, सरकारी खजाना से 18,000 करोड़ रुपया आप बांटते हो और कहते हो कि ये आपकी सरकार की सबसे बड़ा किसानों के ऊपर दया है। ये कोई दया है? आप जाके देखो, ये हजारों की तादाद में ये पैसा किसानों की जेब में नहीं जाते। बीच में बिचौलिया पूरे जिंदा है। मोदी जी बिचौलिया की चलते आप कहते कि सीधे खाते में पैसा जाते हैं, नहीं जाते। हजारों किसान अभी भी वंचित होते हैं, उनके नाम पे तो जाते हैं आपकी खाते से, लेकिन चले जाते हैं बिचौलिया से। अब जाके देखो।
स्वदेशी कोविड वैक्सीन कोवैक्सीन ने पूरी दुनिया का ध्यान खींचा है। Indian Council of Medical Research के मुताबिक the Lancet ने कोवैक्सीन के सेफ्टी और इम्यूनोजेनेसिटी प्रोफाइल के डेटा को छापने में दिलचस्पी दिखाई है। आईसीएमआर ने शुक्रवार को एक ट्वीट में इसकी जानकारी दी। अपने ट्वीट में संस्था ने बताया, आईसीएमआर और भारत बायोटेक के साझा उत्पाद कोवैक्सीन ने एक खास उपलब्धि हासिल की है। भारत से जनरेट डेटा जिसमें प्रभावी सेफ्टी और इम्यूनोजेनेसिटी प्रोफाइल का जिक्र है, उसको छापने में मशहूर जर्नल लैंसेट ने दिलचस्पी दिखाई है। आईसीएमआर ने कहा कि कोवैक्सीन के फेज 1 और 2 ट्रायल के नतीजों ने भारत में फेज 3 क्लिनिकल ट्रायल का रास्ता साफ किया है। देश में 22 जगहों पर ट्रायल जारी है। इस बीच भारत बायोटेक के चेयरमैन शुक्रवार को उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू से मिले। उन्होंने देसी वैक्सीन के स्टेटस के बारे में नायडू को जानकारी दी। भारत में कोरोना की स्थिति में लगातार सुधार हो रहा है। देश में लगातार पांचवें दिन 25,000 से कम कोरोना के केस सामने आए। पिछले 24 घंटे में 23,067 नए संक्रमित मरीज मिले। वहीं 336 लोग कोरोना से जिंदगी की जंग हार गए। राहत की बात यह है कि इस दौरान 24,661 मरीज कोरोना से ठीक भी हुए। स्वास्थ्य मंत्रालय के ताजा आंकड़ों के मुताबिक भारत में कोरोना के कुल मामले बढ़कर 1,01,46,000 हो गए हैं। इनमें से अब तक 1,47,092 लोगों को अपनी जान गंवानी पड़ी है। कुल एक्टिव केस अब घटकर 2,81,919 हो गए हैं। वहीं अब तक कुल 97,17,834 लोग कोरोना को मात देकर ठीक हो चुके हैं। रिकवरी रेट की बात करें तो ये मामूली बढ़ोतरी के बाद 95.77% पर पहुंच गया है, जो अब तक का सबसे ज्यादा है। वहीं पॉजिटिविटी रेट 2.78% है और डेथ रेट 1.45% रह गया है। देश में सबसे ज्यादा एक्टिव केस महाराष्ट्र में है। एक्टिव केस के मामले में दुनिया में भारत 9वें नंबर पर है, जबकि कोरोना के कुल मामलों की बात करें तो भारत का नंबर दुनिया में दूसरा है। सुपरस्टार रजनीकांत को शुक्रवार सुबह हैदराबाद के अपोलो अस्पताल में एडमिट करवाया गया। उन्हें ब्लड प्रेशर संबंधित परेशानी थी, जिसके कारण उन्हें अस्पताल में भर्ती कराया गया। रजनीकांत हैदराबाद में जिस फिल्म की शूटिंग कर रहे थे, उससे जुड़े 8 लोग पिछले हफ्ते कोरोना पॉजिटिव पाए गए थे। हालांकि हालांकि रजनीकांत का कोविड टेस्ट निगेटिव आया था, लेकिन उनका ब्लड प्रेशर लगातार फ्लक्चुएट कर रहा था। वो हैदराबाद में पिछले 10 दिनों से फिल्म की शूटिंग कर रहे थे। अपोलो अस्पताल की ओर से जारी प्रेस रिलीज में बताया गया है कि फिल्म के सेट पर कुछ लोग कोविड पॉजिटिव पाए गए। रजनीकांत का 22 दिसंबर को कोरोना टेस्ट हुआ और वो निगेटिव थे। इसके बाद उन्होंने खुद को आइसोलेशन में रखा और उनकी देखरेख की जा रही थी। इसी दौरान उनके ब्लड प्रेशर में काफी बदलाव देखे जा रहे थे और इसी के चलते उन्हें अस्पताल में भर्ती करवाया गया।